नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ निशा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। सुपौल के वीरपुर में हुआ भीषण सड़क हादसा, चार युवकों की हुई मौत, आक्रोशित लोगों ने किया सड़क जाम। सनोखर में आठ वर्षीय बच्ची का शव मिलने से इलाके में हड़कंप, जांच में जुटी पुलिस। फूल तोड़ने घर से बाहर निकली महिला को घात लगाए अपराधियों ने मारी गोली, हालत गंभीर। पुलिस हाजत में हुई शराब तस्कर की मौत के बाद लोग हुए उग्र, जमकर काटा बवाल। और चेहल्लुम को लेकर शिया समुदाय के लोगों ने निकाला मातमी जुलूस। अब खबरें विस्तार से। सुपौल के वीरपुर में हुए भीषण सड़क हादसे में चार युवकों की मौत हो गई, जिसके बाद आक्रोशित लोगों ने वीरपुर थाना के समीप गोल चौक पर बांस बल्ला लगाकर हंगामा करते हुए सड़क जाम कर दिया। जबकि घटना के विरोध में वीरपुर शहर की कई दुकानों को भी लोगों ने बंद करवा दिया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि बीती देर रात Indo Nepal border Virpur Bhimnagar road पर कटैया पावर हाउस के पास से विश्वकर्मा पूजा के मौके पर मेला देखकर चारों युवक घर लौट रहे थे, तभी अचानक अज्ञात वाहन की चपेट में आ गए, जिससे मौके पर ही चारों युवक की मौत हो गई। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची वीरपुर थाने की पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सुपौल सदर अस्पताल भेज दिया। इसके बाद रविवार की सुबह युवक की मौत से आक्रोशित लोगों ने मृतक को पहले अस्पताल नहीं पहुंचाकर पोस्टमार्टम के लिए भेजने और परिजनों को घटना की सूचना नहीं देने पर नाराजगी जताते हुए कहा कि युवक को पहले अस्पताल में भर्ती कराया जाना चाहिए था, लेकिन पुलिस ने चारों मृतकों को सीधे पोस्टमार्टम के लिए सुपौल सदर अस्पताल भेज दिया। इस दौरान चौक पर चारों ओर से बैरियर लगाकर गुस्साए लोगों ने रास्ते को बंद कर दिया और टायर जलाकर प्रदर्शन करते दिखे। इधर सभी मृतकों की पहचान नगर पंचायत वीरपुर के वार्ड दस स्थित I type colony निवासी बीस वर्षीय रवि कार्की, बाईस वर्षीय ऋतिक कुमार, इक्कीस वर्षीय रोहित थापा और वीरपुर वार्ड तेरह निवासी इक्कीस वर्षीय रोहित ठाकुर के रूप में हुई है।
नियमानुसार बिना स्नातक का लाश को पोस्टमार्टम में नहीं भेजना, ऐसा नियम है। मैं तो स्पष्ट कहता हूं कि सी बी आई से इसकी जांच की जाए, स्पष्ट पता चलेगा। और साथ ही साथ हम डी एम और एस पी को रिक्वेस्ट करेंगे कि आप खुद आएं और इसकी न्यायिक जांच करें और जनता को न्याय मिले, हम यही चाहते हैं। अगर जनता को न्याय नहीं मिला तो बहुत बड़ा जो है तो यहाँ पर जो है तो विरोध होगा इस पुलिस प्रशासन का, और पुलिस प्रशासन के द्वारा जो क्रिया है वह गलत है, इसलिए हम उसका विरोध करते हैं पुलिस प्रशासन का।
सनोखर थाना क्षेत्र अंतर्गत धनौरी गेरुआ नदी में रविवार की सुबह एक आठ वर्षीय बच्ची का ज्ञात शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। बताया जा रहा है कि सुबह शौच करने नदी की ओर गए ग्रामीणों ने गेरुआ नदी किनारे प्लास्टिक के एक बोरे में एक लड़की का शव किनारे पर पड़ा हुआ देखा, जिसके बाद यह खबर गांव में फैल गई और वहां ग्रामीणों की भारी भीड़ जुट गई। ग्रामीणों ने बताया कि प्लास्टिक के बोरे में बंद मृत लड़की के शरीर पर ब्लैक रंग की फ्रॉक है और शव काफी बदबू कर रहा था। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही सनोखर थाना पुलिस के एस आई सुरेंद्र चौधरी दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और शव को गेरुआ नदी से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए bhagalpur भेज दिया। पुलिस फिलहाल घटना की छानबीन कर रही है।
हम गांव से हनवारा की तरफ जा रहे थे तो देखे काफ़ी भीड़ था आठ बजे के करीब में। तो नदी के किनारे तरफ हम आए तो देखे कि बच्ची का दोनों पैर बाहर में था और वो रस्सी से लपेटा हुआ था, काफ़ी भीड़ था। तो पता किए हम तो बोला कि नहीं, इधर आसपास का तो नहीं है, ऐसा कोई सूचना भी नहीं है। तो जब तक हम बोले प्रशासन को खबर किए तो बोला कि खबर हो गया है। तो उसके बाद प्रशासन आया।
हाजीपुर के अंधवारा में सुबह के वक्त अपने बेटे के साथ फूल तोड़ने निकली महिला को घात लगाए अपराधियों ने गोली मार दी। बताया जा रहा है कि अपराधियों ने पहले महिला से मोबाइल मांगा, लेकिन महिला ने उसे मोबाइल नहीं दी, जिसके बाद बदमाशों ने महिला को गोली मार दी। वहीं इसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने इलाज के लिए तुरंत महिला को हाजीपुर सदर अस्पताल में भर्ती कराया, जहां महिला की हालत नाजुक बताई जा रही है, जबकि मोटरसाइकिल सवार तीन अपराधी पूरी घटना को अंजाम देकर मौके से फरार हो गए।
तो गश्ती में हम जा रहे थे, उसी समय फूल तोड़ने के दरमियान इनको मोबाइल छीने, उनका बच्चा बताया कि मोबाइल छीन रहा था, मोबाइल नहीं दिए, उसी में उसके पास कट्टा था, चला दिया, पूरा गाड़ी देखा वो भाग चला।
कितने की संख्या में थे, क्या ये लोग कुछ बताएं?
ये तो ये लोग बता रहे हैं कि तीन आदमी था मोटरसाइकिल पे।
कटिहार के प्राणपुर थाने में शराब तस्कर की हाजत में हुई मौत मामले में लोगों ने थाने में जमकर बवाल काटा। इस दौरान आक्रोशित लोगों ने थाने में जमकर तोड़फोड़ करते हुए पुलिस कर्मियों की जमकर पिटाई कर दी। वहीं इस दौरान आक्रोशित लोगों की उग्र भीड़ देखते हुए पुलिस को हवाई फायरिंग और लाठीचार्ज भी करना पड़ा। बताया जा रहा है कि इस घटना को लेकर शनिवार से ही माहौल तनावपूर्ण बना हुआ था और मीडिया को भी इससे दूर रखने का प्रयास किया जा रहा है, जबकि थाने के पास खड़े कई लोगों का मोबाइल एवं कैमरा भी पुलिस ने छीन लिया। बताया जा रहा है कि शराब तस्करी के आरोप में आमरोल निवासी प्रमोद को पुलिस ने गिरफ्तार किया था, जिसके बाद पुलिस हाजत में की गई पिटाई के बाद प्रमोद की मौत हो गई, जिसके बाद प्रमोद के परिजन और ग्रामीण काफी आक्रोशित हो गए और हजारों की संख्या में लोगों ने थाने को घेर कर जमकर तोड़फोड़ और हंगामा किया। वहीं इस तोड़फोड़ की घटना में दर्जनों पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि ग्रामीणों ने थाने में घुसकर वहां रखे सामानों की तोड़फोड़ की। इधर ग्रामीणों की पिटाई से बचने के लिए पुलिस जवान भागते दिखे, जबकि लगभग एक दर्जन पुलिसकर्मी घायल हो गए। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब के नवासे हजरत इमाम हुसैन की शहादत के चालीसवां पर शिया समुदाय के लोगों ने मातम किया। इस दौरान छोटे छोटे बच्चे भी मातम करते दिखे। साथ ही नौहा पर हजरत इमाम हुसैन की शहादत को याद किया। चेहल्लुम के मौके पर भागलपुर में रविवार को शिया समुदाय के लोगों ने अलम का जुलूस निकाला। वहीं जुलूस में शामिल लोगों ने इमाम हुसैन और उनके रिश्तेदारों को याद कर नोहा खानी और मरसिया पढ़ा। माह मुहर्रम की दस तारीख को हजरत इमाम हुसैन और उनके इकहत्तर साथियों को यजीद की जालिम फौज ने करबला के मैदान में शहीद कर दिया था। उसी गम के इजहार के लिए लोग मातम करते हैं। इधर चेहल्लुम को लेकर भागलपुर शिया वक्फ कमेटी के जिला सचिव सैयद जीजा हुसैन ने बताया कि असानंदपुर के छोटा इमामबाड़ा और नया बाजार से अलम का जुलूस निकाला गया। दोनों जुलूस का मिलन मुस्लिम हाई स्कूल के समीप हुआ। इसके बाद पहलाम के लिए शिया समुदाय के लोग लल्लू मियाँ के इमामबाड़ा होते हुए सीधा शाहजंगी स्थित करबला के लिए रवाना हो गए। उन्होंने कहा कि मुसलमानों के लिए यह महीना बेहद गम भरा होता है और जब भी मुहर्रम की बात होती है तो सबसे पहले जिक्र करबला का किया जाता है, क्योंकि आज से लगभग चौदह सौ साल पहले तारीख़ इस्लाम में करबला की जंग हुई थी और ये जंग जुल्म के खिलाफ इंसाफ के लिए लड़ी गई थी। भागलपुर में चेहल्लुम को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। सुबह से ही तातारपुर थाना की पुलिस आसानंदपुर, इमामबाड़ा और विभिन्न स्थानों पर गश्ती करती दिखी। जुलूस में किसी तरह का अवरोध ना हो, इसको लेकर पुलिस के जवान पदाधिकारी के साथ मुस्तैद रहे।
चेहलुम के मौके पर शिया समुदाय का अलम का जुलूस छोटा इमामबाड़ा सानंदपुर से निकाला गया और साथ ही साथ नया बाजार से भी अलम का जुलूस दोनों मिलता हुआ हाँ। मुस्लिम हाई स्कूल संपार होता हुआ आ रहा है। हाँ। आज ही के दिन इमाम हुसैन का आज चालीसवां है, दस मुहर्रम को वो शहीद हुए थे और उसी मौके पर आज हम लोग उनका गम मनाते हुए जा रहे हैं। लोग जंजीरी मातम कर रहे हैं, नौहा पढ़ रहे हैं और इमाम हुसैन की शहादत को याद करके रो रहे हैं।
अब वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे, देखते रहिए SILK TV.
मेरा नाम अजय कुमार हुआ, घर गोछारी, जिला खगड़िया। मैं किसान हूँ। डायबिटीज पेशेंट एक साल पहले से था। अंग्रेजी दवाई खा रहे थे बेगूसराय से, दो सौ और तीन सौ फास्टिंग दो सौ और बी पी तीन सौ था। तो भोला जी हमको बताए, मेरा का था वो कि एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं भागलपुर में, एक राय, वहाँ से दवाई खाइए आप ठीक हो जाइएगा, एकदम डायबिटीज संतुष्ट हो जाइएगा, बिल्कुल ठीक। तो हम यहाँ भागलपुर से स्टार्ट किए दवाई खाने के लिए। जब से दवाई खाएं, खान पान खान पान को नियंत्रण रखते हुए जैसे डॉक्टर साहब बताएं वैसे खाएं, उस दिन से तो डायबिटीज़ कमते ही चला गया। और एक महीना से दवाई हम नहीं खाएं, कोई भी दवाई नहीं खाने के बावजूद भी सब चावल दाल आलू सब्जी खाते हुए भी अभी डायबिटीज मेरा एक सौ पच्चीस है। अब मैं इस डॉक्टर से संतुष्ट हूँ और जो डायबिटीज पेशेंट हैं संपर्क कीजिए, बिल्कुल ठीक हो जाइएगा।
ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है। बढ़ते अगली खबर की ओर। भागलपुर के देवी बाबू धर्मशाला में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित आठ दिवसीय द्वादश ज्योतिर्लिंग दर्शन मेला का रविवार को समापन हो गया। इस दौरान भागलपुर समेत आसपास के कई जिलों से पहुंचे श्रद्धालुओं ने बारह ज्योतिर्लिंग का एक साथ दर्शन किया और भगवान शिव को नमन करते हुए अध्यात्म से जुड़ी जानकारी ली। कार्यक्रम के दौरान राजयोगिनी अनीता दीदी समेत ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़े सभी सदस्यों ने वहां आने वाले लोगों को द्वादश ज्योतिर्लिंग और वहां लगाए गए चित्रों के माध्यम से राजयोग के अलावा कई आध्यात्मिक जानकारी दी। वहीं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित दर्शन मेला एवं एक साथ एक स्थान पर बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन और आध्यात्मिक आयोजन को लेकर संस्था के सदस्य से बात की हमारे संवाददाता रविशंकर सिन्हा ने।
नमस्कार, मैं हूं रविशंकर सिन्हा और आप देख रहे हैं SILK TV. आज हम पहुंचे हैं भागलपुर के देवी बाबू धर्मशाला में, जहां ब्रह्म कुमारी की ओर से आठ दिनों के लिए द्वादश ज्योतिर्लिंग दर्शन की व्यवस्था की गई थी। जो तमाम जो ज्योतिर्लिंग है, बारह ज्योतिर्लिंग है, उनका दर्शन लोग एक ही स्थान पे कर सकें, इसके लिए ब्रह्म कुमारी संस्था की ओर से, विश्वविद्यालय ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से व्यवस्था की गई थी और उसका आज अंतिम दिन है। तो उसके बाद यहाँ काफ़ी संख्या में लोग दर्शन करने भी आए और यहाँ राजयोग या तमाम उस तरह की जो जानकारी है, जो ईश्वरीय विश्वविद्यालय का जो उद्देश्य है, उससे संबंधित जो भी जानकारी थी यहाँ के सदस्यों द्वारा उन्हें दी गई। तो इसको लेकर के क्या कुछ उद्देश्य रहा और कितनी सफलता लग रही है, इसको लेकर हम बात करेंगे ब्रह्म कुमारी के मनोज जी से। जी मनोज जी, क्या सफलता रही और क्या उद्देश्य रहा इसका?
जी ओम शांति। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय का बी के मनोज मीडिया प्रभार। ये ईश्वरीय विश्वविद्यालय के द्वारा जो दर, आध्यात्मिक दर्शन मेला लगाई गई है, इसका उद्देश्य था मानव को बारह ज्योतिर्लिंगम का दर्शन प्राप्त हो सके और इस दर्शन के द्वारा उसकी शक्ति को भी प्राप्त करे। और इसके लिए आध्यात्मिक चित्र प्रदर्शनी लगाई गई है जो आप देख रहे हैं। इस आध्यात्मिक चित्र प्रदर्शनी के द्वारा मानव को अपने मूल्यों को, उस आत्मा को जानने के लिए और परमपिता परमात्मा से संबंध जोड़ने के लिए राजयोग की प्रशिक्षण भी दी जाती है। राजयोग का अर्थ ही है योग। योग मीन्स जोड़, मिलन, मनाना। आत्मा से परमात्मा का मिलन मनाना ही योग है। और तो संसार में अनेक प्रकार के योग हैं, लेकिन सभी योगों का राजा राजयोग कहलाता, इसलिए इसमें मन को बुद्धि से जोड़कर आत्मिक शक्ति की प्राप्ति होती है।
भागलपुर गांधी शांति प्रतिष्ठान में रविवार को नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर शिक्षा बचाओ कमेटी भागलपुर की ओर से विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया। इस दौरान शिक्षा के दूरगामी प्रभाव और नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर वक्ताओं ने अपने विचार व्यक्त करते हुए केंद्र सरकार की नीतियों पर कई सवाल भी खड़े किए। संस्था के कपिल देव मंडल मुख्य वक्ता All India Save Education Committee के सदस्य विश्वजीत मित्रा, डॉक्टर योगेंद्र सत्येंद्र सिंह समेत कई लोगों ने अपने विचार रखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति के कई बिंदुओं को गलत बताया। मौके पर रवि कुमार सिंह, दीपक कुमार, देवाशीष बनर्जी समेत काफी संख्या में लोग मौजूद रहे। पीरपैती नगर पंचायत चुनाव में दस अक्टूबर को होने वाले मतदान को लेकर शनिवार को अध्यक्ष पद के लिए सोनम परवीन, सोनिका देवी, सावित्री देवी, कौशल्या देवी और उपाध्यक्ष पद के लिए सचिन पांडे, शैलेश कुमार, वकील यादव और मनोज कुमार बबलू सहित वार्ड पार्षद पद के लिए कुल चालीस उम्मीदवारों ने नामांकन पर्चा दाखिल किया। वहीं इस दौरान सभी उम्मीदवारों ने अपनी अपनी जीत का दावा करते हुए लोगों से अपने पक्ष में मतदान करने की अपील की। खगड़िया के अलौली थाना क्षेत्र से दो युवक की संदेहास्पद स्थिति में मौत हो जाने की खबर आई है। घटना को लेकर परिजन और स्थानीय लोगों का कहना है कि युवक की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है, जबकि फिलहाल मौत के कारणों की पुष्टि नहीं हुई है। वहीं इसको लेकर सामाजिक कार्यकर्ता नागेंद्र सिंह त्यागी और घर वालों का कहना है कि दोनों युवकों ने एक ही जगह से शराब खरीद कर पिया था, जिसके बाद दोनों की बारी बारी से मौत हो गई। साथ ही लोगों ने सरकार और जिला प्रशासन पर गंभीर आरोप भी लगाते हुए मुख्यमंत्री से इस मामले में हस्तक्षेप करने की मांग की। हालांकि कुछ लोगों के द्वारा युवक के बीमार होने की भी बात कही जा रही है और इन दोनों का इलाज निजी नर्सिंग होम में कराए जाने की चर्चा है।
यहाँ ये है कि जो ग्रामीणों ने कहा कि हम लोग सर गुप्त तरीके से सूचना भी देते हैं ना पुलिस प्रशासन को, तो जो थोक विक्रेता है माफिया, उसका हमको सर फोन आ जाता है। हमने तो गुप्त तरीके से शिकायत किया पुलिस प्रशासन को, तो माफिया कैसे जान गया कि तो बाबा बने छी, बाबा बनता है, पुलिस को इन्फॉर्म करता है तुम। और हालात ये है कि पुलिस ही वो काम करती है जो विज्ञापन और डिलीवरी का काम जो आम लोग करता या विक्रेता करता, माफिया करता, वो काम पुलिस प्रशासन करती है।
bhagalpur जिला फुटबॉल संघ की ओर से सैंडिस कंपाउंड स्टेडियम में रविवार को bhagalpur फुटबॉल सुपर लीग दो हज़ार बाईस का उद्घाटन मैच बरहपुरा इलेवन स्टार और सबौर फुटबॉल क्लब के बीच खेला गया, जिसमें निर्धारित समय में दोनों टीम एक एक गोल कर सकी और मैच बराबरी पर समाप्त हुआ, जिसमें दोनों टीमों को एक एक अंक मिला। वहीं इसके बाद टूर्नामेंट का दूसरा मैच तिलकपुर और सुल्तानगंज की टीम के बीच खेला गया, जिसमें हुए कड़े मुकाबले में सुल्तानगंज की टीम ने तिलकपुर टीम को एक शून्य से पराजित कर दिया। इससे पूर्व मैच का उद्घाटन एम एम कॉलेज के पूर्व प्राचार्य डॉक्टर सलाउद्दीन एहसन, मुख्य अतिथि विजय कुमार यादव, गौतम कुमार उर्फ बंटी यादव, अरविंद मंडल, नजर आलम समेत कई लोगों ने संयुक्त रूप से किया। मैच में निर्णायक की भूमिका मनोज मंडल, अमरेंद्र मोहन, असर आलम और फारूक आजम समेत कई लोगों ने किया। टूर्नामेंट में आठ टीमें हिस्सा ले रही है, जिसमें चार चार टीमों का दो ग्रुप बनाकर मैच खेला जा रहा है और प्रत्येक टीम आपस में तीन तीन मैच खेलेगी, जबकि टूर्नामेंट का फाइनल मैच पच्चीस SEPTEMBER को खेला जाएगा। मौके पर आनंद कुमार मिश्रा, सुबीर मुखर्जी, जयशंकर ठाकुर के अलावा फुटबॉल संघ से जुड़े कई अधिकारी और खिलाड़ी मौजूद रहे।
जी बिल्कुल, ये bhagalpur फुटबॉल एसोसिएशन की तरफ से जो है ये bhagalpur premium super premium league का जो आयोजन हो रहा है और ये लगातार आठ दिन तक मैच चलेगा और आठ मैचों आठ इस मैच इसमें जो आठ टीम इसमें भाग ली है इस मैच में और पर डे जो है दो दो टीम जो है खेलेगी यहाँ पे, दो मैच जो पर डे होगा यहाँ और अगले संडे को, अगले रविवार को जो है इसका फाइनल मैच खेला जाएगा।
एक नजर आज की हेडलाइंस पर। सुपौल के वीरपुर में हुआ भीषण सड़क हादसा, चार युवकों की हुई मौत, आक्रोशित लोगों ने किया सड़क जाम। सनोखर में आठ वर्षीय बच्ची का शव मिलने से इलाके में हड़कंप, जांच में जुटी पुलिस। फूल तोड़ने घर से बाहर निकली महिला को घात लगाए अपराधियों ने मारी गोली, हालत गंभीर। पुलिस हाजत में हुई शराब तस्कर की मौत के बाद लोग हुए उग्र, जमकर काटा बवाल। और चेहल्लुम को लेकर शिया समुदाय के लोगों ने निकाला मातमी जुलूस। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।